अस्सलाम वालेकुम यार and welcome back to TechKaChannel। आज हम जो वीडियो बना रहे हैं ना, ये दो चार दिनों से यहाँ पे रिक्वेस्ट कर रहे थे हमारे प्यारे सलमान भाई कमेंट सेक्शन के अंदर, लेकिन मसला ये चल रहा था यार कि मेरे पास था इन्फिनिक्स ज़ीरो एक्स न्यू और उसके कुछ वीडियोस जो है ना वो पोस्ट करनी थी, उसकी वजह से ये वीडियो थोड़ी डिले हो चुकी है। लेकिन आज सलमान भाई आपके लिए ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। वीडियो का टाइटल है PPI और nits, ये दोनों चीज़ें क्या होती हैं इनको एक्सप्लेन कर दीजिएगा प्लीज़। तो यार सबसे पहले वीडियो के अंदर बात करेंगे हम PPI के बारे में। तो PPI का मतलब होता है pixel per inch. Pixel per inch को आप आसान लफ्ज़ों के अंदर पिक्सल डेंसिटी भी कह सकते हैं। मतलब कि एक इंच के एरिया के अंदर कितने ज़्यादा यहाँ पे पिक्सल होंगे उसको हम पिक्सल डेंसिटी कहते हैं। अब यहाँ पे एक फैक्टर ये आता है कि जितने ज़्यादा पिक्सल होंगे ना एक एरिया के अंदर, उतनी ज़्यादा आपको डिटेल नज़र आएगी उस एरिया की। अब यार यहाँ पे आपको एक एग्जांपल दिखाता हूँ, उससे आप लोग थोड़ा बहुत बेहतर अंडरस्टैंड कर पाओगे। यहाँ पे कुछ इमेजेस हैं, एक दिल की फोटो है जो कि डिफरेंट PPI कंडीशंस के अंदर आपको नज़र आ रही होगी। अब यहाँ पे पहला पॉइंट है, यहाँ पे 12 PPI वाला एक पैनल, 12 PPI बहुत ज़्यादा कम होते हैं, तो उस हिसाब से आपको जो दिल की इमेज है वो काफ़ी ज़्यादा ब्लरी नज़र आ रही होगी, इतनी ज़्यादा डिटेल्ड नहीं होगी। उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न है PPI की कमी। एक इंच के पैनल के अंदर बहुत ज़्यादा कम पिक्सल्स हैं, जिसकी वजह से आपको ज़्यादा चीज़ें यहाँ पे नज़र नहीं आ रही उस इमेज के अंदर। तो अगर एक पैनल के अंदर PPI कम होंगे और इसकी मॉडरेट लिमिट क्या है, तो अगर किसी स्मार्टफोन के अंदर 300 से कम PPI होंगे ना उसके पैनल के अंदर, तो आपको जो डिटेल्स हैं वो कम नज़र आएंगी, वो पैनल इतना ज़्यादा शार्प नहीं होगा, तो आपको यहाँ पे देखने के अंदर या फिर टेक्स्ट वगैरह पढ़ने में थोड़ी बहुत डिफिकल्टी हो सकती है। तो ये चीज़ आपने जहन के अंदर रखनी है, जब भी आप कोई स्मार्टफोन बाय करेंगे ना तो उसके पिक्सल पर इंच जो है, डेंसिटी जिसको कहते हैं, वो मिनिमम 300 ज़रूर होनी चाहिए। और वैसे आजकल तमाम स्मार्टफोन्स के अंदर तकरीबन 300 से ज़्यादा ही PPI नज़र आते हैं, तो इतनी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो वैसे हम फोटो के अंदर यहाँ घूम रहे थे ना, तो आपको नज़र आ रहा होगा अगर हम यहाँ पे PPI बढ़ाते हैं, 24 के ऊपर लेकर जाते हैं डबल अप करके, तो आपको इमेज की थोड़ी बहुत डिटेल नज़र आनी शुरू हो जाएगी। अगर 24 को 48 के ऊपर ले जाएं और 48 को भी अवॉइड करके स्ट्रेट हेड हम 96 यहाँ पे PPI के ऊपर पहुंचे, तो आपको जो हार्ट की इमेज है वो काफ़ी ज़्यादा डिटेल्ड नज़र आ रही होगी, एक एक पिक्सल नज़र आ रहा होगा उसके अंदर। उसका रीज़न यही है कि पिक्सल ज़्यादा हैं उस स्पेसिफिक एरिया के अंदर, कितने ज़्यादा पिक्सल उतनी बेहतर इमेज क्वालिटी। अब PPI आपकी ब्राइटनेस को कंट्रोल नहीं करता, ये चीज़ आपने जहन के अंदर रखनी है। तो फिर होती क्या चीज़ है ब्राइटनेस और ये nits क्या बला है? तो यार nits बेसिकली एक यूनिट है जिसके थ्रू ब्राइटनेस को मेयर किया जाता है। Basically one candela per square metre इसको कहते हैं। लेकिन इस चीज़ को आप छोड़ दें, आप सिर्फ ये जहन के अंदर रखें कि एक स्पेसिफिक यूनिट है nits, जिसके थ्रू, जिसकी हेल्प से आपकी ब्राइटनेस स्मार्टफोन की जो है ना वो मेयर की जाती है। अब यार यहाँ पे डिफरेंट ब्राइटनेस की रेंजेस होती हैं डिफरेंट स्मार्टफोन्स के अंदर, और even that different price segment के अंदर आने वाले फ़ोन्स आपको डिफरेंट लिमिट या फिर पीक ब्राइटनेस प्रोवाइड करते हैं। अगर हम बात करें यहाँ पे फ्लैगशिप फ़ोन्स की ना, तो आपको हज़ार Nits की जो है ना ब्राइटनेस देखने को मिलती है उन स्मार्टफोन्स के अंदर। अगर हम सस्ते फ़ोन्स की बात करें जो कि 25-30 हज़ार या फिर 40 हज़ार तक आते हैं, तो ये स्मार्टफोन्स आपको मोस्टली 500 nits की यहाँ पे पीक ब्राइटनेस प्रोवाइड कर रहे होते हैं। अब यहाँ पे सीन कुछ यूँ है कि आपका जो I P S L C D panel है, जो एमोलेड पैनल है और जो सुपर एमोलेड पैनल है, तीनों पैनल्स के अंदर यहाँ पे जो ब्राइटनेस के nits है ना वो डिफरेंट होते हैं पीक। मतलब ये कि हर टाइप का जो पैनल है ना उसकी एक अपनी रेंज है, उससे ज़्यादा ब्राइटनेस के nits वो यहाँ पे सपोर्ट ही नहीं करता। अगर हम आईपीएस की बात करें ना तो मोस्टली आपको 500 nits वाला डिजिट बहुत ज़्यादा नज़र आता होगा डिफरेंट स्मार्टफोन्स के अंदर। और ये मेरे ख्याल से काफ़ी सारा मैंने रिसर्च किया और आईपीएस पैनल के साथ इससे ज़्यादा nits मुझे किसी स्मार्टफोन के अंदर देखने को नहीं मिले। तो आपको 500 nits IPS maximum support provide करता है। और इस चीज़ का मसला ये होता है कि अगर आप लोग यहाँ पे धूप के अंदर डायरेक्ट सनलाइट में अपने फ़ोन को यूज़ करते हो ना तो आपको इश्यूज़ होंगे, आपका जो फ़ोन है वो कम एरिया शो कर रहा होगा, अगर आपको शेडी कंडीशन के अंदर जाना पड़ेगा या फिर आपको स्क्रीन के ऊपर हाथ रखना पड़ेगा ताकि आपको टेक्स्ट वगैरह नज़र आ सके। तो इस चीज़ को अवॉइड करने के लिए ज़्यादातर लोग एमोलेड पैनल की तरफ जाते हैं और एक एमोलेड स्क्रीन वाला जो स्मार्टफोन होता है ना वो आपको मैक्सिमम ब्राइटनेस जो प्रोवाइड करता है वो है 750 nits. जी हाँ, और एमोलेड के ऊपर आपको पता है एक और पैनल भी मौजूद है, super AMOLED panel. Super AMOLED latest technology है जो कि 20% मोर ब्राइटर है देन एमोलेड पैनल। तो 20% ज़्यादा ब्राइटर होने की वजह से आप लोगों ने शायद Redmi Note 10 Pro का नाम सुना होगा। तो स्मार्टफोन के अंदर अगर हम ऑटोमेटिक ब्राइटनेस जो पीक के ऊपर जाती है ना उसको काउंट करें तो तकरीबन 1200 nits के ऊपर वो ब्राइटनेस जाती है और वो हाईएस्ट ब्राइटनेस है किसी भी स्मार्टफोन के अंदर। तो ऑटो ब्राइटनेस और मैनुअल ब्राइटनेस के अंदर भी फ़र्क होता है। जी हाँ, अगर आप अपने स्मार्टफोन की ब्राइटनेस को खुद बढ़ा रहे हो, मतलब कि आप जो ब्राइटनेस वाली बार है उसको पकड़ के खुद मैक्सिमम के ऊपर लेकर जा रहे हो, तो वो आपके स्मार्टफोन की एक्चुअल में मैक्सिमम ब्राइटनेस नहीं होती। मैक्सिमम ब्राइटनेस के ऊपर आपका स्मार्टफोन जो है ना वो आपके अपने एम्बिएंट लाइट सेंसर जो कि स्मार्टफोन के अंदर होता है ब्राइटनेस को मेंटेन करने के लिए, वो आपके स्मार्टफोन का मैक्सिमम ब्राइटनेस के ऊपर खुद ही लेकर जाता है। जब आप लोगों ने अपने फ़ोन को ऑटो के ऊपर सेट किया होता है ब्राइटनेस लेवल को और आप एक्सट्रीम हार्श सनलाइट के अंदर जाते हो तो तब आपके स्मार्टफोन की जो ब्राइटनेस है ना वो मैक्सिमम पॉइंट के ऊपर आती है। अब मेरे पास इस टाइम के ऊपर मौजूद है Redmi Note 9 Pro और स्मार्टफोन की brightness nits की बात करें ना तो साढ़े चार सौ nits हैं और साढ़े चार सौ nits की अगर हम बात करें तो आपको अच्छा रिजल्ट प्रोवाइड नहीं करते। आईपीएस पैनल है और आईपीएस के अंदर यही nits आपको कॉमन देखने को मिलते हैं। तो जब भी मैं कोई डायरेक्ट हार्श सनलाइट कंडीशन के अंदर जाता हूँ ना तो मुझे इतनी अच्छी यहाँ पे वीविंग एंगल्स वगैरह देखने को नहीं मिलते। स्ट्रगल करता हूँ मैं डायरेक्ट सनलाइट में, लेकिन फिर भी फ़ोन के साथ हम गुजारा कर रहे हैं। तो इसलिए जिस बंदे का काम ज़्यादातर यहाँ पे सनलाइट के अंदर है ना तो रेकमेंड यही किया जाता है कि वो बंदा आज की डेट में तो वैसे हर बंदे को ही रेकमेंड किया जा रहा है कि आप एमोलेड स्क्रीन बाय करें, एमोलेड वाला जो मोबाइल फ़ोन होता है। उसका रीज़न ये है कि एक तो आपकी आंखों की थोड़ी बहुत बचत हो जाएगी, सेकंड ये है कि आपको ब्राइटनेस जो है ना वो ज़्यादा देखने को मिलती है।
अब यही कुछ चीज़ें थी जो कि मैं आप लोगों से शेयर करना चाह रहा था। रिक्वेस्टेड जो थी वीडियो सलमान भाई की तरफ से थी, तो सलमान भाई कमेंट सेक्शन की तरफ बताइएगा वीडियो पसंद आई या फिर नहीं। PPI is pixel density, एक इंच के एरिया के अंदर कितने ज़्यादा पिक्सल हैं, जितने ज़्यादा पिक्सल होंगे आपके फ़ोन की जो स्क्रीन है वो उतनी ज़्यादा शार्प और हाई क्वालिटी वाली होगी। और अगर ब्राइटनेस की बात करें तो जितनी ज़्यादा ब्राइटनेस, मतलब जितना गुड़ उतना मीठा, वो आपने कहावत सुनी होगी। यही कुछ चीज़ें थी जो कि आपसे शेयर करना चाह रहा था। मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।